जय हिंद। आज है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून और इस सेशन में the Hindu editorial का वोकेबलरी कवर करते हैं। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आज 21 जून है, तो चलिए आपके लिए एक होमवर्क है कि आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि 21 जून को प्रत्येक साल कौन सा डे सेलिब्रेट किया जाता है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर कीजिएगा, ठीक है। देखते हैं आज का वर्ड। तो आ-, आज का फर्स्ट वर्ड है डेट्रीमेंटल। क्या है डेट्रीमेंटल? जो एक एडजेक्टिव है। डेट्रीमेंटल क्या है? एडजेक्टिव है, जिसका मीनिंग होता है हार्मफुल। क्या होता है? हार्मफुल। इसका मीनिंग क्या होता है? हार्मफुल। हार्मफुल मतलब तो जानते ही हैं, कोई चीज़ जो आपको हार्म करे, नुकसान पहुंचाए, तो हानिकारक इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हानिकारक। और इसका सिनोनिम्स देखें तो हार्मफुल, इंजूरियस, पर्निशियस, डिलिटेरियस या फिर इनिमिकल, ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जो आपको हार्म पहुंचाए उसको डेट्रीमेंटल भी बोल सकते हैं, इंजूरियस भी बोल सकते हैं, पर्निशियस भी बोल सकते हैं, डिलिटेरियस। देखिए जो, जो चीज़ बेकार होता है, जो आपको हानि पहुंचा रहा है, उसको हम लोग क्या करते हैं, अपने फ़ोन में, लैपटॉप में डिलीट कर देते हैं। यानी कि जो चीज़ डिलीटेरियस है, यानी कि वो हार्मफुल है। तो हार्मफुल और डिलीटेरियस ये दोनों क्या हो गए, एक दूसरे के सिनोनिम्स हो गए। एनिमिकल, ये सब क्या हो गए, इसके सिनोनिम्स हो गए। वर्ड है डेट्रीमेंटल, जिसका मतलब होता है हानिकारक। तो आप इसको याद रखिएगा और नोट्स भी बनाते चलिएगा साथ साथ में, ताकि आपको रिवीजन करने में कोई दिक्कत ना हो, ना हो, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है बॉट। बॉट यहाँ पे एक नाउन है। बॉट क्या है? नाउन है, जिसका मीनिंग होता है a short period of great activity. क्या होता है? A short period of great activity, यानी किसी ग्रेट एक्टिविटी का एक छोटा सा टाइम, छोटा सा पीरियड, यानी कि एक छोटा सा अवधि। तो बॉट मतलब होता है गतिविधि की एक छोटी अवधि, किस-, किसी गतिविधि का एक छोटा अवधि, जिसको बॉट बोलते हैं। और इसका सिनोनिम्स देखें तो सिनोनिम्स क्या हो सकता है? तो इसका सिनोनिम्स हो सकता है कि, अ, गेम हो सकता है, मैच हो सकता है, कंटेस्ट हो सकता है या राउंड। ये सभी इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, राउंड, कंटेस्ट, मैच या गेम। जैसे कोई बहुत बड़ा गेम होता है तो उसमें जो छोटा सा एक्टिविटी उसमें का उसको हम लोग बॉट बोल सकते हैं, ठीक है। मैच, कंटेस्ट या राउंड, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, जिसका मतलब होता है गतिविधि की एक छोटी अवधि। नेक्स्ट वर्ड है फोर स्टॉल्स। क्या है? फोर स्टॉल्स, जो एक वर्ब है। फोर स्टॉल्स यहाँ पे क्या है? एक वर्ब है, जिसका मीनिंग होता है to prevent something from happening, मतलब किसी चीज़ को होने से प्रिवेंट कर देना, रोकना। प्रिवेंट मतलब क्या होता है? बचाना, रोकना। तो किसी चीज़ को होने से, हैपनिंग से क्या करना, रोकना, को हम लोग फोर स्टॉल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फोर स्टॉल, जिसका हिंदी मीनिंग हो सकता है होने से पहले रोक देना, किसी चीज़ को होने से पहले रोक देना। ये कौन कर सकता है बताइए? किसी चीज़ को होने से पहले वही जो अंतर्यामी होगा कि कुछ होने से पहले रोक सकता है, ठीक है। या आपको पता होगा कि ये चीज़ होने वाला है तभी आप रोक सकते हैं, ठीक है। तो फोरेस्टल मतलब होने से पहले रोक देना। सिनोनिम्स की बात करें तो हिंडर, प्रिक्ल्यूड, थ्वाट या फिर एवर्ट, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। हिंडर, प्रिक्ल्यूड, थ्वाट या फिर एवर्ट, ये सब इसके क्या हो जाएंगे? सिनोनिम्स हो जाएंगे, जिसका मतलब ही होता है होने से पहले रोक देना। तो फॉरेस्टल मतलब होने से पहले रोक देना। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है रिसेशन, देखिए लास्ट में आई ओ एन आ रहा है, अगर वर्ड क्लास में आई ओ एन आता है तो वो नाउन हो जाता है। रिसेशन यहाँ पे भी नाउन हो गया, जिसका मीनिंग हो सकता है a period when the economy of a country is not very successful, मतलब एक ऐसा अवधि जिसमें उसकी किसी देश की आर्थिक स्थिति क्या हो, अच्छा नहीं हो, बहुत मतलब अच्छा नहीं हो, यानी कि ख़राब हो, रिसेशन उसको बोल सकते हैं, यानी कि आर्थिक मंदी। ऐसा लग रहा है कि भारत में भी ये होने वाला है, भगवान ना करे ऐसा दिन देखने को पड़े, लेकिन ऐसा लग रहा है कि इस सरकार में ये देखने को मिल सकता है। क्या? तो रिसेशन यानी कि आर्थिक मंदी, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो depression, slump, downturn, credit crunch, ये सब इसके सिनोनिम्स रहेंगे, जिसका मतलब क्या होता है, आर्थिक मंदी। रिसेशन मतलब भी आर्थिक मंदी होता है। तो नेक्स्ट वर्ड है डिप्रेसिएशन। क्या है? डिप्रिसिएशन। डिप्रिसिएशन ये भी क्या हो गया, नाउन हो गया, क्योंकि इसके लास्ट में भी क्या आ रहा है, आई ओ एन आ रहा है। अगर वर्ड का लास्ट में आई ओ एन आए तो वो नाउन हो जाता है, ठीक है। तो अगर इसके मीनिंग देखें तो मीनिंग क्या हो सकता है, इसका मीनिंग हो सकता है decrease in value over a period of time, मतलब किसी चीज़ का वैल्यू क्या ना, ओवर पीरियड ऑफ टाइम किसी चीज़ का वैल्यू घट जाना, क्या हो जाना, घट जाना। सपोज आप जाते हैं, नया नया बाइक लेते हैं, जब बाइक लेके आ, आ, अपने घर आ जाते हैं, कुछ महीने चलाते हैं, फिर उसका क्या होता है, वैल्यू धीरे धीरे कम होने लगता है, ठीक है। लोग अगर उसको आप सेल करना जाइएगा तो उसी रेट में आप नहीं बेच पाइएगा, उससे कम में ही आपको सेल करना पड़ेगा। तो डिप्रिसिएशन मतलब समझ गए कि किसी चीज़ का वैल्यू टाइम के अनुसार कम होना। अवमूल्यन इसका हिंदी मीनिंग हो सकता है। और सिनोनिम्स की बात करें तो डीवैल्यूएशन, रिडक्शन, मार्क डाउन या फिर डिक्लाइन, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। डीवैल्यूएशन, रिडक्शन, मार्क डाउन या डिक्लाइन क्या हो जाएगा, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, जिसका मतलब होता है अवमूल्यन। क्या होता है, अवमूल्यन। नेक्स्ट वर्ड है रेमिनिसेंट। रेमिनिसेंट एक नाउन है, क्या है, नाउन है, जिसका मीनिंग होता है रिमाइंडिंग यू ऑफ समथिंग या समबडी, मतलब किसी चीज़ को क्या कर देना, रिमाइंड कर देना, यानी कि याद दिलाना। जैसे फ़ोन में रिमाइंडर होता है, वो हमें क्या करता है, हर चीज़ का रिमाइंड करता है, जो भी हम सेट करेंगे। सपोज आपके फ्रेंड का बर्थडे आने वाला है तो आप पहले से सेट कर देंगे तो आपको रिमाइंड करा देगा कि हाँ आपका, आपके फ्रेंड का इस डेट को बर्थडे आने वाला है, ठीक है। तो रिमाइंडर मतलब रेमिनिस्ट मतलब क्या था, रिमाइंडर यानी किसी चीज़ को याद दिला देना, याद दिलाने वाला, इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। और सिनोनिम्स की बात करें तो रिमाइंडफुल, रिडोलेंट, इवोकेटिव, रिजोनेंट या फिर नॉस्टैल्जिक, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। रिमाइंडफुल, रिडोलेंट, इवोकेटिव, रेजोनेंट या फिर नॉस्टैल्जिक, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखें तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, स्पेकुलेटर। स्पेकुलेटर यहाँ पे एक नाउन है, जिसका मीनिंग क्या होता है, a person who buy and sell goods और shares in a company in the hope of making a profit. मतलब एक ऐसा पर्सन, ठीक है, जो क्या कर रहा हो कि सामान खरीद रहा हो और बेच रहा हो, या शेयर कर रहा हो किसी कंपनी में, इस आशा में कि उसको इससे फ़ायदा हो। तो हर बिजनेसमैन यही करता है। क्या करता है, कोई चीज़ कहीं से लेता है फिर सेल करता है या कहीं शेयर करता है, ठीक है, ताकि उसको उससे फ़ायदा हो। बिना फ़ायदा का कोई काम करने सोचता ही नहीं है। तो स्पेक्यूलेटर मतलब क्या हो सकता है कि लाभ की आशा में व्यापार करने वाला। क्या करना, लाभ की आशा में व्यापार करने वाला स्पेकुलेटर मतलब होता है, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो फाइनेंशियर, वेंचरर या फिर ट्रेडर इसको बोल सकते हैं। दूसरा मीनिंग इसका क्या हो सकता है, फाइनेंशियर, वेंचरर या फिर ट्रेडर, ठीक है, स्पेकुलेटर मतलब। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है स्टेगनेंट। क्या है, स्टेगनेंट। स्टेगनेंट यहाँ पे नाउन है। स्टेगनेंट क्या है, नाउन है, जिसका मीनिंग होता है नॉट डेवलपिंग, ग्रोइंग और चेंजिंग। मतलब कोई चीज़ किसी चीज़ में ना तो उस ग्रोइंग हो रहा है ना डेवलप हो रहा है, ठीक है, यानी कि डेवलप या ग्रो हो ही नहीं रहा किसी चीज़ में। जैसे कि अब अपने देश का ही ले लीजिए, इसमें कोई वादा बहुत किया जाता है नेताजी द्वारा और बाद में चल के वही होता है, कुछ होता ही नहीं है। तो वही चल रहा है, बहुत टाइम से कुछ डेवलपिंग हो ही नहीं रहा अपने कंट्री में। तो स्टेगनेंट मतलब स्थिर या गतिहीन, मतलब कोई चीज़ एकदम स्थिर पड़ जाना, उसमें कोई मूवमेंट नज़र नहीं आना, ठीक है। तो इसका सिनोनिम्स देखें तो स्टेटिक, स्टेशनरी, मोशनलेस या फिर स्टील, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप अगर इलेक्ट्रिसिटी वगैरह पढ़े होंगे तो इलेक्ट्रोस्टैटिक वर्ड सुने होंगे, जिसमें क्या होता है, जो इलेक्ट्रिसिटी होता है वो किस कैसा होता है, तो रुका हुआ होता है, ठीक है। चार्ज, चार्ज जो क्या होता है, स्टेशनरी चार्ज के बारे में हम लोग उसमें स्टडी करते हैं। तो स्टेशनरी मतलब क्या होता है, कोई चीज़ स्थिर होता है, मोशनलेस जिसमें कोई मोशन ना हो, स्टील मतलब स्थिर, ठीक है। तो स्टेगनेंट मतलब स्थिर या गतिहीन। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है विशियस। विशियस एक यहाँ पे एडजेक्टिव है, क्योंकि लास्ट में ओ यू एस आ रहा है। अगर वर्ड क्लास में ओ यू एस आता है तो वो एडजेक्टिव हो जाता है, तो यहाँ पे ये एडजेक्टिव हो जाएगा। और इसके मीनिंग की बात करें तो cruel and intended to upset upset someone, यानी कि इसका मतलब होता है कि किसी को क्या कर देना, अपसेट कर देना, दूसरे को दुख पहुंचाने वाला। तो जो शातिर होता है वही सब एक करता है, शातिर दिमाग लगाता है, दूसरे को अपसेट कर देता है चालाकी करके, ठीक है। तो विशियस मतलब शातिर। सिनोनिम्स की बात करें तो मेलिशियस, विंडिक्टिव, स्पाइटफुल, मीन या फिर मेलवोलेंट, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। देखिए वर्ड क्लास में, सॉरी वर्ड के फर्स्ट में एम एल लग जाए तो समझ जाइएगा कि उसका मीनिंग ही क्या होता है, निगेटिव होता है। जैसे मेलिशियस हो गया, आप मालवेयर सुने होंगे, ठीक है, माल न्यूट्रिशन सुने होंगे, इस तरह यहाँ पे मेलवोलेंट हो गया, ठीक है। तो ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए जिसका निगेटिव मीनिंग होता है। मीनिंग यही होता है कि कोई चीज़ क्रूएल हो, क्या कोई इंसान क्रूएल हो यानी कि निर्दयी हो, जो दूसरे को क्या कर दे, दुख पहुँचाए, ठीक है। तो विशियस मतलब समझ गए। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है पोटेंट। पोटेंट यहाँ पे एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है वेरी इफेक्टिव एंड पावरफुल। कोई चीज़ क्या हो बहुत ज़्यादा असरदार और शक्तिशाली हो, उसको पोटेंट बोलेंगे। जैसे ओमनी पोटेंट एक वर्ड होता है, तो ओमनी पोटेंट में क्या होता है, ओमनी मतलब होता है ऑल और पोटेंट मतलब क्या होता है, शक्तिशाली, मतलब जिसके पास बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो। तो ओमनी पोटेंट हम किसको बोल सकते हैं, भगवान को बोल सकते हैं, ठीक है। तो पोटेंट मतलब शक्तिशाली या इफेक्टिव बोल सकते हैं, इसका मतलब होता है शक्तिशाली। और सिनोनिम्स की बात करें तो इसका स्ट्रॉन्ग, पावरफुल, माइटी या फिर विगोरस, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। ऑल माइटी वर्ड भी सुने होंगे, जिसको ओमनीपोटेंट का ही सिनोनिम्स होता है ऑल माइटी। स्ट्रॉन्ग जो मजबूत है, पावरफुल, माइटी या विगोरस, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए, जिसका मतलब होता है शक्तिशाली या फिर असरदार। तो आई होप समझ में आ गया होगा। तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। आई होप सेशन अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो जरूर वीडियो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले सेशन में। जय हिंद।